हेलो दोस्तों, चैनल पे आप सबका एक बार फिर से स्वागत है। दोस्तों वीडियो स्टार्ट करूँ उससे पहले आपसे एक रिक्वेस्ट करूँगा कि प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, हमें आपके सपोर्ट की बहुत ज़रूरत है। दोस्तों Jayaraj और Fenix के साथ में तमिलनाडु के Tuticorin या फिर तूतीकुड़ी में क्या हुआ था हम सबको पता है। सोशल मीडिया पे जिस तरह से ट्रेंड चल रहा है, ये हैशटैग वायरल हो रहा है, hashtag JusticeForJayarajAndFenix। तो दोस्तों बताने की ज़रूरत नहीं, वैसे फिर भी मैं आपको थोड़ा सा ऊपर का बता देता हूँ कि Tuticorin में पिता पुत्र की दुकान थी, पुलिस वाले वहाँ पर नॉर्मल जो उनका रूटीन चेकअप था वो कर रहे थे और वहाँ पर कुछ ऐसा हुआ कि उनको पुलिस स्टेशन लेके गए। वहाँ पर उनके साथ में दोस्तों मारपीट हुई, लाठीचार्ज हुआ, इस तरह से उनके साथ पिटाई हुई कि उनकी मौत हो गई दोस्तों, custodial death हो गई। उसी मामले में आज जो है एक बड़ा Statement आया है। वहाँ पर मौजूद एक POLICE CONSTABLE ने बहुत ही बड़ा Statement दिया है। दोस्तों दरअसल Statement ये दिया है, POLICE CONSTABLE का नाम है Revathi। Statement ये है कि पिता और पुत्र की उस रात बुरी तरह से पिटाई हुई थी, चारों तरफ जो है वो खून के दाग लगे हुए थे, लाठी पे भी, टेबल पे भी और फ्लोर पे भी। इसके साथ में Revathi ने यह भी कहा कि पूरी तरह से एक डर का माहौल बना हुआ था पुलिस स्टेशन में। और इसके साथ आपको ये भी बता दें कि ये पूरा जो Statement है इसको एज ए वीडियो रिकॉर्ड लिया गया है और जानकारी ये मिली है कि Revathi पूरी तरह से डरी हुई थी जब वो ये Statement दे रही थी, तो उनको अलग से जो है वो प्रोटेक्शन दिलाया Magistrate ने उसके बाद में। लेकिन दोस्तों जो भी है इस Statement के बाद में चीज़ें खुलती हुई नज़र आ रही है, ये केस जो है वो खुलता हुआ नज़र आ रहा है। आगे इस केस में जो भी अपडेट आएगा हम आपको हमारे चैनल पे ज़रूर देंगे वीडियो। तो दोस्तों इसी बात पे प्लीज़ सब्सक्राइब करें चैनल को, लाइक करें वीडियो को और शेयर करें जिसको भी इस बात की नॉलेज नहीं है, इस बात का पता नहीं, क्योंकि ये पहला वीडियो इंटरनेट पे दोस्तों इस टॉपिक पे, इस Statement के बारे में। तो प्लीज़ शेयर करें, लाइक सब्सक्राइब सब कर दे यार। मिलेंगे आपसे अगली वीडियो में, इस वीडियो में इतना ही, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद दोस्तों।